Hello my dear students, I am Saurabh Kumar Pandey. तो गौतम बुद्ध के बारे में थोड़ी सी जानकारी हमने दी थी, उस जानकारी को थोड़ा सा और आगे बढ़ाएँ। बुद्धा, मैंने जो पहला पार्ट आपको बताया था उसमें बताया कि बुद्धा का जन्म जब हुआ तो एक तपस्वी थे, उनका नाम था असीता, जिन्होंने ये भविष्यवाणी कर दी, शुद्धोधन को बताया, उनके पिता को, बुद्धा के पिता को, कि ये लड़का या तो चक्रवर्ती राजा बनेगा आगे जाकर, या ये संन्यासी बनेगा, या ये संन्यास ले लेगा। तो बुद्धा के पिता के दिमाग में ये बात बैठ गई कि ये संन्यास ले सकता है आगे जाकर। तो बुद्धा जब भी कभी राज्य में जाते थे, घूमने कभी निकलते थे, तो इनके पिता इस बात का पूरा ध्यान रखते थे कि ऐसी कोई चीज़ ये ना देखे जिससे इसके मन में वैराग्य आए या ये संन्यास लेने के बारे में सोचे। तो हर जगह अच्छा माहौल रहता था, खुशी के दिए जल रहे थे चारों तरफ। बुद्धा, एक समय आया जब बुद्धा अपने राज्य में घूमने निकले, उन्होंने चार दृश्य देखे जिससे उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म होना शुरू हुई। वो चार दृश्य क्या थे? वो चार दृश्य थे ओल्ड मैन, डेड बॉडी, एक बीमार व्यक्ति और देखा एक संन्यासी, एसेटिक, हर्मिट। बुद्धा ने ये चार दृश्य देखे, जिसके बाद बुद्धा ने कहा कि उनका मन जो है वो ट्रांसफॉर्म होना शुरू हुआ, बदलाव आना शुरू हुआ कि एक बूढ़ा व्यक्ति, एक डेड बॉडी, एक सिक मैन और एक संन्यासी उन्होंने देखा। तो बुद्धा का हृदय परिवर्तन धीरे-धीरे होना शुरू हुआ, उनका माइंड डेविएट होना शुरू हुआ। और बुद्धा की टीचिंग्स भी क्या कहती हैं? बुद्धा की टीचिंग्स क्या कहती हैं कि संसार दुखों से भरा है, दुखों का कारण है इच्छाएँ, इच्छाओं को कंट्रोल करना इतना आसान नहीं है। यदि दुखों को कंट्रोल करना है तो इच्छाओं को कंट्रोल करो, और इच्छाओं को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने दिया एट फोल्ड पाथ, जिसको अष्टांगिका मार्ग बोलते हैं। एट फोल्ड पाथ जिसको अष्टांगिका मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। तो ये चार दृश्य थे जिससे बुद्धा की लाइफ ट्रांसफॉर्म होना शुरू हुई। 29 इयर्स की एज में बुद्धा का बर्थ कब हुआ था? बुद्धा का बर्थ हुआ था four, sorry, uh, five sixty three B C में। 563 बीसी में बुद्धा का बर्थ हुआ लुम्बिनी नेपाल। लुम्बिनी नेपाल। 563 में बुद्धा का जन्म हुआ लुम्बिनी नेपाल में। उनके पिता राजा शुद्धोधन बूढ़े हो चुके थे जब इनका जन्म हुआ। इनके फादर का नाम किंग Suddhodana chief of Shakya tribe, Shakya tribe थे, उसके हेड थे। रूल करते थे जहां, क्या एरिया था? कपिलवस्तु, कपिलवस्तु। तो शुद्धोधन की उम्र बढ़ रही थी, वो चाहते थे कि कोई गद्दी का उत्तराधिकारी हो जाए जो राजपाट को संभाले। तो बुढ़ापे में इनको सिद्धार्थ पैदा हुए। सिद्धार्थ का मतलब हमने बताया था अभिलाषाओं को पूरा करने वाला, इच्छाओं को पूरा करने वाला। तो बुद्धा की जो एक्चुअल मदर थी उनका नाम था महामाया। माया देवी भी कहते हैं, कहीं कहीं महामाया बोलते हैं। मदर माया देवी या महामाया। इनके जन्म के बाद महामाया की डेथ हो गई, तो इनकी सौतेली माँ जो इनकी मौसी थी, फॉस्टर मदर, सौतेली माँ जो इनकी मौसी थी, प्रजापति गौतमी, प्रजापति गौतमी, उन्होंने इनको पाला पोसा, उन्होंने इनको बड़ा किया। प्रजापति गौतमी इनकी सौतेली माँ, माया देवी की सिस्टर, मौसी थी इनकी। प्रजापति गौतमी के दो अपने बच्चे भी हुए, एक का नाम था नंदा, एक का नाम था सुंदरी नंदा। सिद्धार्थ तो इनकी जो सिस्टर थी उनके बेटे थे, माया देवी या महामाया नाम से जाना जाता है। प्रजापति गौतमी के एक बेटा था, उसका नाम था नंदा, और एक डॉटर भी थी इनके, उसका नाम था सुंदरी देवी। डॉटर थी सुंदरी देवी। तो 29 इयर्स की एज, 29 इयर्स की एज थी बुद्धा की जब इन्होंने घर छोड़ा, जब इन्होंने घर त्याग दिया। और इनकी वाइफ थी यशोधरा, अपनी वाइफ और बेटे को छोड़ के चले गए। वाइफ का नाम यशोधरा। यशोधरा जो थी इनकी कज़न थी, इनकी जो मैरिज हुई थी इनकी कज़न थी यशोधरा। तो वाइफ थी यशोधरा। कात्यायनी देवी सुना होगा आपने, कात्यायनी देवी के कई मंदिर होते हैं, कई पूजा करते हैं कात्यायनी देवी। तो माना जाता है कि यशोधरा ही कात्यायनी देवी थी जो टेम्पल में वर्शिप वगैरह होती है। अब अलग अलग धर्मों के बारे में बुद्धिज़्म पढ़ोगे तो वो अपनी एक बात कहेगा, हिंदुज़्म पढ़ोगे वो अपनी एक बात कहेगा, पर बुद्धिज़्म के हिसाब से चलें तो यशोधरा ही कात्यायनी देवी, इनकी पूजा भी होती है टेम्पल्स में। और इनके बेटे का नाम था राहुल, बेटा था राहुल। इनका जो घोड़ा था इनको बड़ा प्रिय था, उसका नाम था कंटक। इनका हॉर्स जो इनको बहुत प्रिय था उसका नाम था कंटक। कंटक। तो 29 इयर्स की एज में बुद्धा ने घर छोड़ा, चले गए जंगल की तरफ, और सबसे पहले इन्होंने टीचर चुना कि भाई रास्ता कौन बताएगा, ज्ञान का रास्ता, संन्यास का रास्ता कहाँ से मिलेगा, हमें करना क्या है, हमें तो कुछ पता नहीं। तो वो सबसे पहले जो पहुँचे 29 इयर्स की एज में, ही left his home at the age of 29 years Buddha left his home. और सोचो ये आसान तो रहा ना होगा, वाइफ को और छोटे हुए बच्चे को छोड़कर जाना आसान नहीं रहा होगा। तो बुद्धा को समय भी लगा होगा इसमें, एकदम से घर त्याग के चले जाना कि कोई व्यक्ति गुस्से में हो तो फिर भी एक बार को निकल के चला जाएगा, या तो अंदर से इतने मजबूत रहे हों कि इमोशन पे बिल्कुल कंट्रोल कर लिया हो, पर अभी तक वो बुद्धा तो बने नहीं थे, अभी तक तो सिद्धार्थ थे। तो काफ़ी मन में पशुपेश रही होगी कि रुकूं या जाऊं, आगे का रास्ता तो मुझे पता नहीं है कि होगा क्या नहीं होगा, ये तो मन में एक भाव आया है इसलिए मैं उस रास्ते पे जाने की सोच रहा हूँ, पर मुझे पता नहीं आगे होना क्या है। और बीवी बच्चे को छोड़कर जाना, बूढ़े पिता को छोड़कर जाना, ये इतना आसान ना रहा होगा बुद्धा के लिए। तो 29 इयर्स की उम्र में फाइनली वो घर से निकल गए, रात का समय चले गए। इनका जो चैरिटियर था, इनका जो सारथी, चैरिटियर मतलब होता है सारथी, उसका नाम था चन्ना, सारथी का नाम था चन्ना। तो 29 इयर्स की एज में घर छोड़ के चले गए। सबसे पहले इन्होंने जिनको टीचर बनाया, जिनको टीचर माना, ये पहुँचे अलारा कलमा के पास। जो टीचर इनके रहे सबसे पहले अलारा कलमा। तो अलारा कलमा से उन्होंने पूछा भाई जीवन का क्या उद्देश्य है, कैसे मोक्ष मिलेगा, ये सब चीज़ें। अब गुरु तो गुरु है, तो गुरु ने कहा कि मोक्ष मैं तुम्हें रास्ता बताऊंगा, मैं तुम्हें तरीके सिखाऊंगा। अलारा कलमा के और भी स्टूडेंट थे, सिद्धार्थ भी एक स्टूडेंट बन गए। अब अलारा कलमा को लगा कि इतनी कठिन चीज़ें होंगी ये तो गिव अप कर देगा, बहुत से लोग बीच में हाथ खड़ा कर देते कि हमसे नहीं हो पाएगा भाई, हम हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। पर सिद्धार्थ का डिटर्मिनेशन, परसिवरेंस इतना जबरदस्त था कि जो गुरु ने कहा सब कुछ सिद्धार्थ ने माना। एक समय ऐसा आ गया कि गुरु ने हाथ खड़ा कर दिया कि मेरे पास अब सिखाने को कुछ नहीं है और मैं तुम्हें मोक्ष कैसे दे पाऊंगा, मोक्ष तो मुझे खुद नहीं मिला। तब गुरु ने लास्ट में सरेंडर कर दिया कि मेरे पास वो तरीका नहीं कि मैं मोक्ष बता पाऊं, और मुझे लगा तुम हार मान लोगे, पर उपवास कहा तो उपवास रखा, कई कई दिन उपवास रखना था वो किया, जितने क्रियाकलाप रिचुअल्स हो सकते हैं सब फॉलो किए, पर बुद्धा को कुछ मिला नहीं। और गुरु ने भी हाथ खड़े कर दिए कि इससे ज़्यादा मेरे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं है, और अगर ये चीज़ फैलेगी लोगों में तो जो मेरे और, और स्टूडेंट हैं जो मुझे गुरु माने बैठे हैं वो लोग भी कट जाएंगे, अलग हो जाएंगे।
कि जब सिद्धार्थ ने सब कुछ फॉलो किया, इतनी मेहनत की और सिद्धार्थ को कुछ नहीं मिला, तो ये गुरु हमें भी कुछ नहीं दिला पाएगा, तो बाकी स्टूडेंट भी भाग जाएँगे। क्लियर? मतलब गुरु होना, मैंने बताया, एक गुरु होना, वाकई में गुरु होना जो नॉलेजेबल हो, और एक व्यक्ति गुरु होने का ढोंग करना, दोनों में अंतर है। हर व्यक्ति क्या वो लेवल डिजर्व करता है? जैसे देखो, एक प्रथा है अपने यहाँ पैर छूने की, लोग पैर छूते हैं। कोई बड़ा है उम्र में केवल इसलिए पैर छुआ जाए, ये नीति संगत बात नहीं है, ठीक नहीं है। पैर छूने का सही अर्थ क्या होना चाहिए? जिस व्यक्ति ने आपकी लाइफ में कुछ पॉजिटिव चेंज लाया हो, कुछ ना कुछ योगदान किया हो, आपको बेहतर व्यक्ति बनने में कोई मदद की हो, या किसी समय बुरे समय में आपकी हेल्प की हो, पैर छूने के सही अधिकारी वही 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 व्यक्ति इसके पैर छुए जाने योग्य है। हर व्यक्ति के पैर नहीं छूने चाहिए। पैर छूने का मतलब कोई क्रिमिनल है, एज में बड़ा है तो आप पैर थोड़ी छुओगे। पैर छूने का मतलब आप उसको सम्मान कर रहे हो, उसके सामने खुद को सरेंडर कर रहे हो, तो उसी व्यक्ति के सामने किया जा सकता है। वही व्यक्ति अधिकारी होगा जिसने आपकी लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज लाया होगा, कोई कंट्रीब्यूशन किया होगा, किसी प्रकार की आपको मदद की होगी। तो अलारा कलमा से पर ये अलारा कलमा से उन्होंने सीखा है। ऐसा नहीं है कि अलारा कलमा ने कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया बुद्धा की लाइफ में। बुद्धा की शुरुआत तो यहीं से हुई। हाँ, ये हो सकता है कि अलारा कलमा के ज्ञान देने के बाद भी फाइनल रास्ता नहीं मिल पाया, पर एक दिशा दिखाने का काम तो अलारा कलमा ने किया। क्यूरिसिटी बुद्धा में और डेवलप होना शुरू की। यदि अलारा कलमा ही उनको कुछ ना सिखाते तो क्यूरिसिटी डेवलप नहीं हो पाती उतनी। फिर एक और गुरु थे उड्डक रामपुत्ता, कुछ चीजें उन्होंने इनसे सीखी। उड्डक रामपुत्ता, कई चीजें बुद्धा ने इनसे सीखी, अलारा कलमा से भी और उड्डक रामपुत्ता से भी। उड्डक रामपुत्ता ने जो और सिखाया वो भी सीखते चले गए, जो उन्होंने कहा बुद्धा ने सब फॉलो कर लिया। यहाँ भी कुछ नहीं मिला तो बुद्धा थोड़ा परेशान भी हुए कि घर छोड़ने का निर्णय मैंने सही लिया है या गलत लिया है। बुद्धा बड़ा परेशान हुए, जैसे आप भी कई बार परेशान होते हैं, सर दो साल से तैयारी कर रहा हूँ, कोई पेपर नहीं निकल रहा। बुद्धा भी परेशान हुए, एक नेचुरल, एक ह्यूमन टेंडेंसी है कि आप प्रयास कर रहे हैं, कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा। बुद्धा भी परेशान हुए कि क्या मेरा रास्ता सही है, क्या वाकई में मोक्ष जैसी कोई चीज़ एग्जिस्ट कर रही है, क्या मैं उस रास्ते को पा सकूंगा, या क्या जो मेरा तरीका है वो ठीक है इसके लिए। तो उड्डक रामपुत्ता से भी कुछ तरीके सीखे, तब भी फाइनल डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पाए। फिर बुद्धा यहाँ से भी चल दिए और उड्डक रामपुत्ता के पांच बेटे जो थे वो भी बुद्धा के साथ हो गए। बुद्धा का जो लेवल आ चुका था उस समय तक नॉलेज का, अच्छा खासा लेवल डेवलप कर चुके थे, और उड्डक रामपुत्ता के पांच बेटे वो भी बुद्धा के साथ हो लिए। ठीक है, कुछ इसमें शिष्य थे, कुछ बेटे कुछ शिष्य थे, वो बुद्धा के साथ हो लिए कि ये जो जो करेंगे हम इनको फॉलो करेंगे। इसके बाद बुद्धा पहुंचते हैं गया। गया खुद को एक्सप्लोर करना शुरू करते हैं, वो पहुंचते हैं गया।
शायद आपको पता होगा, बुद्धा ने 49 डेज तक 49 डेज तक बुद्धा ने मेडिटेशन किया था। ग्रेट मेडिटेशन बोलते हैं इसको। 49 डेज, 7 वीक, 49 डेज का मेडिटेशन किया था। और उन्होंने प्रण लिया था कि मैं प्रतिदिन सिर्फ एक चावल का दाना खाऊंगा, प्रतिदिन केवल एक चावल का दाना खाऊंगा। और ऐसे करके 49 डेज तक उन्होंने मेडिटेशन किया। 49 डेज तक मेडिटेशन, और इतने कमजोर हो गए थे, जबकि बुद्धा की कदकाठी अच्छी थी, हेल्दी पर्सन थे, अच्छी हाइट थी, हेल्दी थे, पर इस दौरान जो उन्होंने इतना कठिन एक व्रत लिया, इतना कठिन एक संकल्प किया कि एक चावल का दाना खा के मैं मेडिटेशन और 49 डेज तक चलता रहा, वो इतने कमज़ोर हो गए थे, इतने कमज़ोर हो गए कि वहाँ एक रिवर थी नीलांजना, नीलांजना एक रिवर है, उसको पार करने की कोशिश करने लगे तो भी गिर पड़े, वो पार ही नहीं कर पाए। जबकि नीलांजना में इतना पानी नहीं है, अगर तुम नीलांजना रिवर देखो भी उस समय में तो गले तक भी पानी नहीं होगा, कोई उसमें डेप्थ नहीं थी। पर बुद्धा इतने कमज़ोर हो गए कि वो पेड़ की एक टहनी उनको पकड़नी पड़ी खुद को बचाने के लिए, इतने कमज़ोर हो चुके थे, बस हड्डी हड्डी रह गई, मांस सब गायब हो गया, इतने कमज़ोर हो गए। अचानक बुद्धा को ये रियलाइज हुआ कि जो तरीका मैं फॉलो कर रहा हूँ, खुद को कष्ट दे रहा हूँ, भूखा रह रहा हूँ, ये तरीका भी मोक्ष का तरीका नहीं है, ये तरीका भी मोक्ष का तरीका नहीं है। तो बुद्धा ने फिर इसके बाद क्या किया, उनको समझ आ गया कि मतलब ये जो मैं कर रहा हूँ, ये क्रियाकलाप आडंबरों में फंसा हूँ मैं, ये सही मार्ग नहीं है। बड़े परेशान भी हुए बुद्धा। उसके बाद कमजोर स्थिति में थे, शरीर से बड़े कमजोर थे। फोर्टी नाइन्थ डे जो था वो पीपल ट्री के नीचे वही बैठे मेडिटेशन करते थे, पीपल ट्री के नीचे बैठे हुए थे। पूर्णिमा का समय था, पूर्णिमा की रात थी, कई बार आपने सुना होगा बुद्ध पूर्णिमा, जिस दिन बुद्धा को ज्ञान प्राप्ति हुई थी, इनलाइटनमेंट। तो 49 डेज जब ये दिन आया, फोर्टी नाइन्थ डे आया, तो पीपल ट्री के नीचे बैठे हुए थे, ध्यान कर रहे थे, बिल्कुल कमजोर हो चुके थे। वहीं आसपास एक लेडी थी, उसका नाम था सुजाता। अब उसने पीपल से कुछ, जैसे पहले जमाने में भी नियम था ना, सुजाता, बहुत क्लियर सुजाता के बारे में जानकारी तो नहीं मिलती, पर माना जाता है कि एक शूद्र महिला थी। माना जाता है कि एक शूद्र महिला थी, क्योंकि बाकी जो ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, ये तो मंदिर वंदिर में पूजा करेंगे, पेड़ों वगैरह की जो पूजा करते रहेंगे, मंदिर में जिनको स्थान नहीं मिलता रहा होगा, ज़्यादातर वर्शिप, ज़्यादातर और लोग भी करते रहे होंगे, पर शूद्र लोग भी ज़्यादातर पेड़ों की पूजा करते रहे होंगे। तो कुछ एविडेंस ऐसे हैं जिस, और सुजाता नाम भी जो मीनिंग भी इसका देखोगे तो किसी शूद्र का रहा होगा, ऐसा लगता है देखने में। तो ये मान लेते हैं, मान लेते हैं कुछ एविडेंस के आधार पर एक शूद्र महिला थी और इसने पीपल के ट्री से कुछ मन्नत मांगी थी कि जब मेरी ये विश पूरी हो जाएगी तो मैं खीर टाइप का खीर चढ़ाऊंगी आपको, कि जो वृक्ष का देवता है, जो पीपल ट्री का देवता है, मैं उसको खीर चढ़ाऊंगी, ऐसा प्रण लिया था सुजाता ने। तो इनकी कोई विश पूरी हुई और जब ये खीर चढ़ाने गई पीपल ट्री पे तो इसने देखा कि बिल्कुल दुबला पतला कोई व्यक्ति मेडिटेशन में ध्यान में है।
इसको लगा कि वृक्ष का देवता यही है, शायद इन्होंने मेरी मन्नत सुन ली है, मेरी बात सुन ली है और ये खुद प्रसाद लेने, खुद मतलब वो ये खीर को ग्रहण करने खुद प्रकट हुए हैं। तो जो पहली चीज़ बुद्धा ने यहाँ पर अपने ज्ञान प्राप्ति के बाद जो पहली चीज़ खाई, खीर। जब पूर्णिमा के समय इनको ज्ञान प्राप्ति हुई, खीर। ये स्थिति जब बुद्धा जैसे बुद्धा ने ये गिव अप कर दिया था एक समय के नीलांजना भी उनसे पार नहीं हो पा रही थी, या एक शूद्र की दी हुई खीर उन्होंने खा ली, कुछ ऐसी घटनाएँ हुई कि जो उनके पाँच शिष्य उनको फॉलो करते हुए आ रहे थे, जो बुद्धा के पाँच शिष्य थे वो छोड़ के बुद्धा को भाग गए कि ये तो करप्ट हो गए हैं, ये भ्रष्ट हो गए हैं, जो ज्ञान हमने सीखा है, जो तरीके हमने सीखे हैं, उससे ये डेविएट हो रहे हैं, उससे ये डेविएट हो रहे हैं। तो इन सब चीज़ों से बुद्धा से उनका मोह भंग हो गया, गुरु को छोड़ के चले गए। मतलब बुद्धा को उन्होंने जो गुरु मान लिया था, गुरु को ही क्रिटिसाइज किया, उसको बोल दिया करप्ट हो गए हैं, रास्ते से डेविएट हो गए हैं, और बुद्धा को छोड़ के वो चले गए सब पांचों के पांचों। बुद्धा को जब ज्ञान प्राप्ति हुई तो उसके बाद बुद्धा ने जब आँख खोली तो उन्होंने ये ये विचार करने लगे कि जो मैंने जाना है मैं उसको लोगों तक कैसे पहुंचाऊं, क्या लोग सुनेंगे? लोग जहां दुनिया में वायलेंस चल रहा है, धर्मों पर लड़ाई चल रही है, ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र वैश्य इतने बटे हुए हैं, ये ज्ञान सुनने के लिए लोग तैयार हैं क्या, जो मैंने जाना है ज्ञान? तो इस पशुपेश में पड़े रहे। तो अगर बुद्धिज्म माइथोलॉजी को देखेंगे, माइथोलॉजी को देखेंगे या हिंदुज्म से अगर जोड़कर देखें तो इनको कुछ देवताओं ने दर्शन दिए, उनमें भी ब्रह्मा थे। माइथोलॉजिकल एंगल अगर मैं बोलूं धार्मिक आधार पर, ये पाली लिटरेचर, बुद्धिज्म के जो लिटरेचर हैं वो पाली भाषा में लिखे हुए हैं। बुद्धिस्ट लिटरेचर पाली भाषा में लिखे हैं। पाली संस्कृत का ही डिस्टॉर्टेड रूप है जिसको प्राकृत कहते हैं। संस्कृत का ही, संस्कृत क्योंकि पढ़ना मुश्किल है, संस्कृत का ही डिस्टॉर्टेड फॉर्म है प्राकृत, प्राकृत भाषा। तो प्राकृत की कई भाषाएं हैं, उनमें एक पाली भाषा है जिसमें बुद्धिज्म किताबें लिखी हैं। तो ब्रह्मा ने, ब्रह्मा बुद्धा से मिले, उन्होंने दर्शन दिए, तो उन्होंने बुद्धा को कहा कि आप बेहिचक जो आपने सीखा है लोगों को बताइए। आपका जो जन्म हुआ है धरती पर उसका मेन पर्पस ही यही है कि ज्ञान आप लोगों तक पहुंचाएं, लोगों को अवेयर करें। जो लोग करप्शन में और गलत चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, धार्मिक आधार पर एक दूसरे को मार काट कर रहे हैं, ऊंचा नीचा दिखा रहे हैं, उनको सही पाथ पर लाना आपकी ड्यूटी है और आप जरूर इस ज्ञान को लोगों तक पहुंचाइए। इसके बाद फिर बुद्धा, अब दो व्यापारी मिले। अगले दिन सुबह बुद्धा जब यहाँ पर थे तो इनसे दो व्यापारी मिले। एक का नाम था भल्लिका दो मर्चेंट इनसे मिले, एक का नाम था भल्लिका, एक का नाम था तपुस्सा। थोड़ी बहुत बातें, बहुत थोड़ी बातें बुद्धा ने अपने Enlightenment संबंध इनको बोली, पर इनको कोई दीक्षा नहीं दी है बुद्धा ने। बुद्धिज्म की शुरुआत गया से नहीं है। तो जब बुद्धा को ज्ञान प्राप्त हो गया तो गया बन गया बोध गया। बुद्धा को जब ज्ञान प्राप्त हुआ तो गया बन गया बोध गया। और पीपल ट्री के नीचे बैठे थे, वो वृक्ष को नाम दे दिया बोधि वृक्ष। आगे जाके इस बोधि वृक्ष को काट दिया था बंगाल का शासक शशांक। बंगाल का शासक था, शिवा डिवोटी था। तो शिवा डिवोटी हिंदुइज्म रिलेटेड, तो बुद्धिज्म को क्यों मानता? बोधि वृक्ष को उसने इसकी शाखाएँ कटवा दी थी, शशांक जो रूलर था बंगाल का। तो बुद्धा के ज्ञान प्राप्ति के बाद ये भल्लिका और तपुस्सा, ये मर्चेंट थे दो, बुद्धा से मिले थे। बुद्धा ने थोड़ी बहुत चर्चा अपने Enlightenment के बारे में की, पर इनको कोई प्रॉपर दीक्षा या ज्ञान नहीं दिया है। उसके बाद बुद्धा चले अपने उन पांच शिष्यों को ढूंढने, जो ये सोचकर गुरु को क्रिटिसाइज करने लगे कि गुरु अपने पास से डेविएट हो गया है, गुरु जो है भ्रष्ट हो गया है, अब ये हमें ज्ञान देने के काबिल नहीं रह गया। तो बुद्धा चले अपने स्टूडेंट को ढूंढने, जो पांच शिष्य उनके फॉलोअर थे। तो बुद्धा ने कहा कि इतने समय तक ये मेरे साथ थे, जब मेरे पास इन, पास इनको देने के लिए कुछ नहीं था तब ये मेरे साथ थे, आज मुझे कुछ ज्ञान की प्राप्ति हुई है, आज मैं इनको कुछ दे सकता हूं, तो आज ये साथ नहीं है। तो उनको ढूंढते हुए गए। वो लोग थे सारनाथ में, वो जो इनके पांचों शिष्य थे सारनाथ में थे, ऊंचे टीले पे बैठे हुए थे पांचों के पांचों, दूर से देख रहे हैं कि ये आ रहे हैं। तो उन्होंने अपने दिमाग में बैठा लिया कि हम इनका सम्मान नहीं करेंगे, ये सम्मान के योग्य नहीं है, पहले ये गुरु थे, बाद में ये भ्रष्ट हो गए, हम इनको सम्मान नहीं देंगे। क्लियर है? ये तो आजकल भी बहुत हो जाता है, कोई कुछ भी कमेंट कर दे, कुछ भी कह दे। बुद्धा के समय में भी हुआ था। तो बुद्धा आ रहे थे और ये पांचों टीले पे बैठे थे और कह रहे हैं कि बुद्धा सम्मान नहीं देंगे हम इनको, और उल्टा हम पीठ घुमा के बैठ जाएंगे जब ये आएंगे, हम इग्नोर कर देंगे पूरी तरीके से इनको। पर ऐसे ही घटना घटी कि बुद्धा जैसे जैसे नज़दीक आते गए, जैसे जैसे बुद्धा नज़दीक आते गए, पहले एक खड़ा हुआ, फिर दूसरा खड़ा हो गया सम्मान में, फिर तीसरा, फिर उन्होंने बुद्धा के पैर छुए। तो बुद्धा ने कहा कि तुम जो मन में सोचे हुए थे तुमने वो क्यों नहीं किया है? उनको आभास हो गया था कि इनके माइंडसेट ये होगा, ह्यूमन टेंडेंसी ये है। बुद्धा का ज्ञान बहुत प्रैक्टिकल ज्ञान है, वो कोई बहुत ग्रंथों और किताबों की बातों में नहीं उलझते थे। जैसा आपको लगता है होना चाहिए, बुद्धा का ज्ञान भी बहुत तार्किक है, बहुत प्रैक्टिकल है। तो बुद्धा ने कहा कि तुम वही क्यों नहीं किए जो तुम सोच रहे थे, पीठ घुमा लेंगे, सम्मान नहीं करेंगे, अपने आप ही सम्मान क्यों? उन्होंने कहा कि हम कर नहीं रहे हैं, हम तो सोच के बैठे थे सम्मान नहीं करेंगे तुम्हारा, ये अपने आप ही हो जा रहा है, ये हम कर नहीं रहे हैं। जैसे तुम पास आते जा रहे हो पता नहीं क्या चेंजेस हमारे में आ रहे हैं कि हम अपने आप ही सम्मान में खड़े हो जा रहे हैं, हमारा हाथ झुक जा रहा है तुम्हारे सामने। फिर बुद्धा ने उनको दीक्षा दी। तो बुद्धिज्म की शुरुआत, इसको बोलते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन, सारनाथ से होता है। इसे कहते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन।
धर्म चक्र प्रवर्तन, धर्म चक्र प्रवर्तन। तो बुद्धिज्म की शुरुआत जो है सारनाथ से मानी जाती है। ज्ञान प्राप्ति गया में हुई है, पर शुरुआत इसकी सारनाथ से मानी जाती है। कुछ समझ में आई होगी बात थोड़ी बहुत। और बुद्धा, उसके बाद इन्होंने मॉन्क्स बनाए, मॉन्क्स जो बनाए वो संघ बनाया, संघ, बुद्धिस्ट मॉन्क्स का ग्रुप। वुमेन को एंट्री देना बुद्धा नहीं चाहते थे, बुद्धिज्म में वुमेन को एंट्री देना नहीं चाहते थे। उनको लगता था कि वुमेन को एंट्री देंगे तो जो मेल मॉन्क्स हैं ये डेविएट हो जाएँगे अपने पाथ से, उनको ऐसा लगता है। ऐसा नहीं था कि कोई डिस्क्रिमिनेशन करना चाहते थे वो, उनको ये लगता था कि अपोजिट सेक्स के प्रति इंटरेक्शन होगा या अट्रैक्शन होगा, एक दूसरे के प्रति अट्रैक्शन होगा, तो मॉन्क्स कहीं अपने पास से डेविएट ना हो जाएँ और जो हमारा बुद्धिज्म को लेकर टारगेट है हम उससे पीछे ना छूट जाएँ। पर इनकी अपनी मदर इनकी शिष्या बनना चाहती थी, प्रजापति गौतमी। कई बार वो कोशिश उन्होंने की, पर बुद्धा उनको संघ में लेने को तैयार नहीं थे। आनंदा के बहुत एम्फेसिस डालने पर, बहुत जोर देने पर बुद्धा ने उनको शामिल किया संघ में, और वुमेन मॉन्क्स जो थी उनके लिए एक अलग ही ग्रुप बनाया कि मिक्सिंग ना हो। वुमेन मॉन्क्स के लिए अलग ग्रुप बनाया और वुमेन मॉन्क्स के ग्रुप को लीड करती थी प्रजापति गौतमी, इनकी अपनी मदर। इनकी अपनी मदर वुमेन मॉन्क्स के ग्रुप को हेड करती थी कि कोई अपने पास से डेविएट नहीं होगा, जो इन्होंने कंडक्ट बनाए हुए थे, बुद्धा ने जो रूल बनाए थे। बुद्धा को ही तथागत नाम से भी जाना जाता है। बुद्धिस्ट लिटरेचर आप पढ़ेंगे, इनका नाम तथागत मिलेगा कई जगह आपको, तथागत नाम से भी इनको जानते हैं। इसके बाद बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार हुआ। 80 इयर्स की एज में बुद्धा की डेथ हुई कुशीनगर में। 80 इयर्स की एज में Buddha died, Buddha died. Year था 483 बीसी, जगह कुशीनगर, कुशीनगर यूपी, यहाँ पर बुद्धा की डेथ हुई। 80 इयर्स की एज में बुद्धा डाइड 483 बीसी, कुशीनगर यूपी। तो बुद्धिज्म से रिलेटेड और भी कई कहानियाँ हैं, एक हिस्सा मैंने आपको बताया है। ये भी एक पॉइंट है कि क्या बुद्धा जब उनको ज्ञान प्राप्ति हुई कि अपने घर आए थे, अपने घर आए थे, 12 साल बाद अपने घर लौटे थे। 12 साल बाद अपने घर लौटे तो पिता बड़े नाराज हुए कि चला गया छोड़कर बूढ़े बाप को, राजपाट संभालना चाहिए था, मैं तुझे अभी भी माफ़ कर दूंगा, गलती मान ले। इन्होंने कहा कि जो गया था वो मैं नहीं हूँ, आपका नाराज होना जायज़ है, पर जो घर छोड़ के गया था और जो आज 12 साल बाद आया है वो एक ही व्यक्ति नहीं है। गया था सिद्धार्थ और लौटा है गौतम बुद्धा, ये अंतर है, कुछ बदल गया है बीच में, उस समय में कुछ घटना घट गई है, कुछ बदल गया है, बदलाव आ चुका है। इनकी वाइफ बहुत नाराज़ थी कि सोते हुए तुम छोड़ के चले गए रात में, ये बच्चे को किसकी जिम्मेदारी पे छोड़ के गए थे, छोटा बच्चा था राहुल।
तो राहुल जो बच्चा था, यशोधरा ने राहुल से कहा कि आ गए हैं तुम्हारे पिता, अपना अधिकार इनसे मांग लो जाके, कि तुम्हारा जो अधिकार है इन्हीं से मांग लो, यही तुम्हारा अधिकार तुमको देंगे। बुद्धा के पास कुछ था नहीं, कमंडल था, उन्होंने कमंडल दे दिया राहुल को कि और तो मेरे पास कुछ है नहीं, तुम मेरे बेटे हो तो देना हो कुछ तो मैं तुम्हें कमंडल दूँगा। राहुल इनके पैरों पर झुका, प्रणाम किया, इनका शिष्य बन गया। इनके परिवार के ज़्यादातर लोग बुद्धिज्म को अपना लिए थे। राहुल झुका, शिष्य बना। यशोधरा झुकी बेटे को देखकर, यशोधरा शिष्या बनी, उनको भी शामिल किया इन्होंने बाद में बुद्धिज्म में। फिर उसके बाद इनके पिता भी, अब पिता प्रणाम कैसे करेंगे, ईगो की बात होती है, पर पिता का भी दिल पिघल गया, वो समझ चुके थे कि अब ये जिस रास्ते पे निकल चुका है वापस तो नहीं आएगा। तो इनके परिवार के ज़्यादातर लोग जो है फिर बुद्धिज्म, यशोधरा ने भी बुद्धिज्म को अपनाया है, राहुल ने भी बुद्धिज्म को अपनाया है, ठीक है। तो परिवार के भी ज़्यादातर लोग बुद्धिज्म में आ गए थे। और कई कहानियां हैं बुद्धिज्म के बारे में, कई सारी जानकारी हैं, और भी सेशन हम आगे रखेंगे जिसमें आपको और भी चीज़ें पता चलें। इसी प्रकार हम कोशिश करेंगे और भी महापुरुषों के बारे में आपको पता चले, महात्मा गांधी के बारे में, टैगोर के बारे में। तो हमारी कोशिश होगी कि आने वाले सेशन में आपको इंडिया और वेस्ट दोनों ही तरह की जो ग्रेट पर्सनैलिटीज़ हैं उनके बारे में जानकारी मिले, क्योंकि आजकल जो एक मिस इन्फॉर्मेशन का ट्रेंड चला हुआ है, स्टूडेंट्स को पता नहीं है सही जानकारी। जैसे वो नेहरू के बारे में कोई बात बोलते हैं या गांधी के बारे में बोलते हैं या गांधी भगत सिंह के बारे में कोई बात कहते हैं, कई बार कंक्लूजन बना लेते हैं बिना कंटेंट, बिना नॉलेज के। तो कंटेंट होना बहुत ज़रूरी है, ओपिनियन आप बनाएं पर पूरी इंफॉर्मेशन लेने के बाद। Okay students.